डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study with Dular में। बच्चों, ये Class 5 का हिस्ट्री बुक है, चैप्टर 8 है और इस चैप्टर का नाम है स्वतंत्रता संग्राम में क्रांतिकारियों की भूमिका। तो जब हमारा देश गुलाम था उस समय कई बार स्वतंत्रता संग्राम के लिए कई क्रांति हुआ और उसमें बहुत सारे क्रांतिकारियों ने भाग लिया और उसने अपने आप को देश के लिए निछावर कर दिया। तो बहुत सारे ऐसे क्रांतिकारी हैं जिनको हम लोग जानते हैं और कई ऐसे क्रांतिकारी भी हैं जिनको हम लोग नहीं जानते हैं, वो इतिहास के पन्नों में कहीं भी उल्लेखित नहीं हैं, ऐसे भी लोग हैं। तो जिनको हम जानते हैं उन्हीं के बारे में दिया हुआ है। तो हम लोग इसको एक सरसरी नज़र से पढ़ लेते हैं। चैप्टर काफ़ी लंबा है, उतना मैं आप लोगों को पढ़कर नहीं बतलाऊंगा, लेकिन थोड़ा बहुत बतलाऊंगा। तो आइए देखते हैं इसमें क्या कुछ दिया हुआ है। यहाँ पे दिया हुआ है, हमने चंद्रशेखर आज़ाद व भगत सिंह के नाम सुने हैं। वे महान क्रांतिकारी थे, देशभक्त थे। देश को स्वतंत्र कराने के लिए वे अस्त्र शस्त्र का प्रयोग करने के पक्षधर थे। चंद्रशेखर आज़ाद और भगत सिंह का नाम महान क्रांतिकारियों में लिया जाता है और उनसे कई युवक युवतियां प्रेरित होकर देश के लिए लड़े, क्रांतिकारी बन गए। तो ऐसे क्रांतिकारियों का जो प्रारंभ, क्रांतिकारी प्रयत्नों का आरंभ, मतलब सबसे पहले जो क्रांतिकारी बने थे उनका नाम था वासुदेव बलवंत फड़के। तो इस नाम को हमको याद रखना है। ये जो है सबसे पहले क्रांतिकारी बने थे और इनसे प्रेरित होकर कई सारे देश के लोग जो क्रांतिकारी बनना शुरू हुए। तो इसमें से यहाँ पे फर्स्ट में दिया हुआ है चापेकर बंधु, जो कि पिछला चैप्टर में भी दिया हुआ था, तो इनके बारे में विशेष कुछ बताया हुआ नहीं था। सन अठारह सौ छियानवे संतानवे में पुणे महाराष्ट्र प्रांत में प्लेग बीमारी फैल गई थी और वहाँ पे एक अंग्रेज को भेजा गया था, प्लेग कमिश्नर के रूप में भेजा गया था। उसका नाम था बॉल्डर चार्ल्स रैंड। वहाँ पे उसको रोगियों को देखभाल और उनकी सहायता करने के लिए भेजा गया था, लेकिन वह ऐसा नहीं कर रहा था, वो उन लोगों के साथ अत्याचार कर रहा था। यह देखकर दामोदर चापेकर एवं कृष्ण बालकृष्ण चापेकर नाम के दो भाइयों ने रैंड के अत्याचारों से जनता को मुक्त कराने के लिए उनको समाप्त करने का निर्णय ले लिया और उन लोगों ने उसको मार देता है, उसको ख़त्म कर देता है वहाँ पे। तो इसमें जो है वो ये सभी पकड़े जाते हैं। उनका एक छोटा भाई रहता है वासुदेव चापेकर, तो वो भी किसी सरकारी गवाह को उन लोग भी मार देते हैं और उसके साथ रहता है महादेव रानाडे। ये जो नाम यहाँ पे लिखा हुआ है, पिक्चर दिया हुआ है, उसके साथ में रहता है। इन चारों को जो है वो फांसी दे दिया जाता है। यहाँ पे खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी के बारे में यहाँ पे थोड़ा सा दिया हुआ है और इसमें आगे बतलाया हुआ है, जज मिस्टर किंग्सफोर्ड की बग्घी पर बम फेंककर उनको समाप्त समाप्त करने का प्रयास किया। ये खुदीराम बोस ने किया था, तो हालांकि वे मारे नहीं गए, लेकिन खुदीराम बोस को पकड़कर फांसी दे दी गई। प्रफुल्ल चंद्र चाकी ने पुलिस से मुठभेड़ के समय स्वयं को गोली मार ली थी। इस तरह से वे देश के लिए शहीद हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है, ये प्रफुल्ल चंद्र चाकी का पिक्चर है। यहाँ पे विनायक दामोदर सावरकर के बारे में दिया हुआ है, तो यहाँ पे इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं। इनको शॉर्ट में वीर सावरकर भी बोल सकते हैं या बोला जाता है। यहाँ पे वे जो है बैरिस्ट्री की शिक्षा प्राप्त करने के लिए इंग्लैंड की राजधानी लंदन चले गए थे। लंदन में वे इंडिया हाउस में रहते थे। इंडिया हाउस वहाँ पे एक क्रांतिकारी लोग जो है एक घर बनाए हुए थे, तो वहाँ पे उन्होंने रहकर एक बुक लिखा, सन अठारह सौ सत्तावन का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम नामक एक सुप्रसिद्ध पुस्तक उन्होंने लिखा था और उसको दो जन्म के कारावास की सज़ा दे दी गई थी और काफ़ी सारा मतलब उनको कष्ट दिया गया जेल के अंदर में, लेकिन फिर भी वे हिम्मत नहीं हारे और उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में वे उस जेल से मुक्त हो गए थे। यहाँ पे मदन लाल धिंगरा के बारे में दिया हुआ है और इंग्लैंड में जो एक घर बनाया हुआ था जिसका नाम इंडिया हाउस था, तो वहाँ पे रहने वाले लोगों का बहुत ही अपमान किया करता था एक अंग्रेज अधिकारी था जिसका नाम था सर कर्जन वाइली। तो उससे बदला लेने के लिए मदन लाल धिंगरा जो है उसको गोली मार देते हैं और उसको ख़त्म कर देते हैं और इनको जो है फांसी लग जाती है। सत्रह अगस्त सन उन्नीस सौ नौ ईस्वी में फांसी दे दी गई। तो इस तरह से ये देश के लिए शहीद हो जाते हैं। और अरविंद घोष, इनके बारे में थोड़ा सा दिया हुआ है यहाँ पे। बंगाल क्रांतिकारियों का केंद्र बन चुका था और उसके लीडर थे अरविंद घोष और उनके घर में ही बम और बम का कारखाना था और कई सारे शस्त्र वहीं पे रखे जाते थे और क्रांतिकारियों को दिया जाता था। अचानक एक दिन जो है पता चल जाता है अंग्रेजों को और वहाँ पे छापा मारते हैं और इनके साथ अरविंद घोष के साथ कई सारे क्रांतिकारी पकड़े जाते हैं। तो एक जो है क्रांतिकारी जिसका नाम था नरेंद्र गोस्वामी, तो वो जो है सरकारी गवाह बन जाता है। तो कन्हई लाल दत्त, इस क्रांतिकारी को ये जिम्मा दिया जाता है कि नरेंद्र को समाप्त करना है। कन्हई लाल दत्त अस्पताल के जेल में रहता है और नरेंद्र भी वहीं रहता है। तो वह उससे जैसे ही मिलता है उसके सीने में गोली मार देता है और उसको समाप्त कर देता है। इस तरह से अरविंद घोष और जो भी क्रांतिकारी पकड़े गए थे उन्हें सज़ा मिलने से वे बच जाते हैं। और फिर आगे दिया हुआ है, सारे देश में क्रांतिकारी आंदोलन फैल चुका था। युवक युवतियां दोनों ही इसमें सम्मिलित थे। क्रांतिकारियों के नियम कड़े थे। क्रांतिकारियों के दमन के लिए, मतलब क्रांतिकारियों को रोकने के लिए एक कानून बनाया गया, रॉलेट एक्ट, जिसके द्वारा किसी को भी पकड़ के जेल के अंदर डाला जा सकता है, बिना कोई कसूर बताए हुए उसको जेल के अंदर डाला जा सकता है। तो इस तरह का जो रॉलेट एक्ट कानून बना तो उसके खिलाफ पूरे देश में विरोध होने लगा। चंद्रशेखर आज़ाद के बारे में यहाँ दिया हुआ है। उत्तर प्रदेश के रहने वाले थे, काकोरी कांड जो हुआ था उसके प्रमुख नेता थे। चंद्रशेखर आज़ाद को पुलिस जीवित नहीं पकड़ सकी। यहाँ पे चंद्रशेखर आज़ाद जो है प्रण लिए हुए थे कि वे कभी भी जीवित पकड़े नहीं जाएंगे। अल्फ्रेड पार्क में वे अंग्रेज़ों से घिर गए थे और वहीं पे उनकी मृत्यु हुई। वे अंतिम गोली स्वयं को मार लिए थे। यहाँ पे आगे सरदार भगत सिंह के बारे में दिया हुआ है। भगत सिंह पंजाब के क्रांतिकारियों के नेता थे। लाला लाजपत राय पर लाठी बरसाने पर सैंडहर्स्ट को सजा देने का काम इन्होंने ही किया था। लाला लाजपत राय एक जुलूस को नेतृत्व कर रहे थे और उस दौरान जो है अंग्रेज़ों के द्वारा लाठीचार्ज कर दिया जाता है, जिससे उन्हें चोट लग जाता है और उनकी मृत्यु हो जाती है। तो उन्हीं का बदला जो है सैंडहर्स्ट, ये जो अंग्रेज जिसने जिन्होंने आदेश दिया था उसको सरदार भगत सिंह मार के बदला ले लेते हैं। तो यहाँ पे सरदार भगत सिंह के बारे में और उनको अंत में फांसी हो जाता है और उनका जो है नारा है फेंकते उन्होंने वंदे मातरम व इनकलाब का घोष किया था। तो ये नारा जो है काफ़ी प्रचलित हो जाता है और आज भी लोग वंदे मातरम और इनकलाब जिंदाबाद ऐसा बोलते हैं।
तो यहाँ पे यह चैप्टर लगभग समाप्त हो गया है और यहाँ पे कुछ क्वेश्चन दिया हुआ है, तो मैं आप लोगों को यहाँ पे ही बतला देता हूँ और आपको इसका आंसर भी मैं दे दूँगा। लेकिन कई बार क्या होता है कि यहाँ से आंसर लिखना, लिखने के लिए छूट जाया करता है, तो यहाँ पे आप यहाँ से भी मैं आंसर दे देता हूँ और लिख कर भी दे देता हूँ। सेंट हर्ज का वध भगत सिंह ने किया था, सही है। कर्नल वाइली की उदंडता का बदला मदन लाल धिंगरा ने दिया था। प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम नामक पुस्तक के लेखक विनायक दामोदर सावरकर थे। अंडमान की जेल में विनायक दामोदर सावरकर को कारावास, दो कारावास का दंड भोगना पड़ा। इसके आगे है निम्नलिखित कौन थे, तो यहाँ पे सिर्फ नाम बताना है। प्रथम क्रांतिकारी तो Vasudev Balwant Phadke. Commissioner, plague commissioner Rand को यमलोक पहुंचाने वाले सूरवीर दामोदर चापेकर एवं बालकृष्ण चापेकर, यहाँ पे हो जाएगा। किंग्सफोर्ड से बदला लेने के अपराध में जिन्हों, जिन्हें मृत्युदंड मिला खुदीराम बोस। सरकारी गवाह को गोली मारकर जिन्होंने अरविंद घोष को बचाया कन्हई लाल दत्त, जिन्हें दो जन्म के कारावास का दंड मिला विनायक दामोदर सावरकर, ये हो जाएगा। तो मैं आप लोगों को आंसर लिख के भी दिखा दे रहा हूँ। यह है चैप्टर एट का आंसर, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो यहाँ पे मैंने डायरेक्ट आंसर दिया हुआ है। और यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू, निम्नलिखित कौन थे? प्रथम क्रांतिकारी वीर Vasudev Balwant Phadke, plague commissioner Rand को यमलोक पहुंचाने वाले सूरवीर दामोदर चापेकर एवं बालकृष्ण चापेकर। किंग्सफोर्ड से बदला लेने के अपराध में जिन्हें मृत्युदंड मिला खुदीराम बोस। सरकारी गवाह को गोली मारकर जिन्होंने अरविंद घोष को बचाया कन्हैयालाल दत्त, जिन्हें दो जन्म के कारावास का दंड मिला विनायक दामोदर सावरकर। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अगले चैप्टर को हम लोग पढ़ने के लिए अगले वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।